नमस्कार दोस्तों मैं सुजीद कुमार एडवान्स एक्सल ट्रेडिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस पाउर ब्याई की वीडियो टिक्टोरियल में तो लास्ट वीडियो में हमने डिसकस किया था कुछ बेसिक एन कुछ थेओरिकल स्ट्रेक्चर आप दा प करने के बाद हमने एक माइक्रोशॉफ्ट का एकांट भी क्रियेट कर लिया है और उच्छे मेंने मुझे फ्री मिला हुआ है अगरे इससे अपके सामने फ्री हो रहा है इसमें देखिए यह आपका विंडो है अपका लिए क्रिये करें तो इक्स्टोर बरजन को यूज कर सक अदरबाई आ रिपोर्ट पीडियेंग में और नहीं तो पार विए के इस सॉफ्टरे में ही सेट कर पाएंगे तो यहां पी हमारे पास साइन इन है ट्राइफ री इस पर हम आभी आते हैं उसे पहले यहां पर कुछ ब्लॉक्स के बारे में दिखे हैं इसके बारे में जाने जिए जैसे की वार्स तर्नियू इस पर क्लिक करेंगे तो आपको माइक्रोसॉफ्ट की साइन पर चला जाएगा जिसमें एक आर्टिकल मिलेगा कि पाल वेगी में क्या क्या नया है जिसमें आफ थिकना है अतरुम पार्विए ≡ li कि आप और सीखने जा रहे हैं तो पाइर्च जोबनियों के बारे नियूजिद युइ wrapped वी याफ आ उनके बारे में भी नोलीज मिज्व जाएए तो आप Power BI ब्लॉग पे चले जाएंगे तो यहाँ पे आपको Power BI का ब्लॉग मिल जाएगा जिसमें आप Power BI इसलेटेट बहुत सारे चीजे यहाँ पे आपको दीखने को मिलेगी उसके बार अगर हम फॉर्म में जाते हैं जहाँ पे आप अपने Questions बगरा आप दाल सकते हैं जैसे बहुत सारे विबसाइट पे जाते होंगे आक्समी.com है Questions याओ है ऐसे बहुत सारे साइट हैं जहाँ पे आप अपने Questions को उपट करते हैं और जो उनसे एक्सपोर्ट मेंबर्स हैं आपके जैसे भी और मेंबर्स होंगे जो ऑल्लेडी एक्सपोर्ट होंगे वो questions को उनके उपर जबाब देंगे जैसे कि यहाँ पे दिखा हुआ है Fox Ask the Anything Questions and Answer यहाँ पे आपको ताच लेगा कि आपके कितने replies आया है कितने आपके इसके पर व्यूज होंगे हैं आपके questions को लोगों ने देखा है किसने reply कर दिया कि किसने प्रॉलम किया और किसने जवाब दिया आप उपर दिले कि हाई प्रॉलम आपने लगा दिया कि प्रॉलम सॉल तो फिर यहाँ पी इस तरह का कि टिक्टोरियल की यूटूब पे मेरे और मेरे जैसे बहुत साथ लोगों ने पाउर्ट वीडियोज डाल लगे हैं लेकिं टिक्टोरियल पे क्लिक करेंगे तो आप Microsoft की official tutorial site पे चले जाएंगे और वहां से आप learn कर सकते हैं अलग अलग यहां पे chapters हैं उन chapters के जरीए आप यहां से learn कर सकते हैं लेकिन हमारे वीडियो देखने का फैदा यह रहेगा क्योंकि मैं already पिछले 13 सालों से इंद्वांस इक्षलर और माइस के ऊपर में classes दे रहा हूं तो हम आपको compare करके अदा सकते हैं कौन से report को Excel के जरीए easily बनाया जा सकता है और power BI का use करना जहुरी नहीं है अब बोलेंगे सर कि power BI हम use करी रहे हैं तो फिर Excel के क्या बात आती है report sharing जी हाँ report sharing की हम बात करते हैं इसके उपर क्योंकि अगर power BI के यूज करते हैं तो आप reports को dynamically जो है सिर्फ बेव format पर या फिर आप जो है इसके power BI के software के जरीए ही share कर सकते हैं इसके क्या होगा कि हर किसी को power BI के लिए software available होना चाहिए और power BI की अगर मालने से software आप purchase करने की बात करते हैं तो आप मैं बता देता हूं power BI की software purchase करने जाते हैं तो दो तरीकी की pricing है इसमें प्राइजिंग पर क्लिक करें power BI के साइट पर एक हमारा individually होता है कि पावर बेब प्रोप और आपका 606 रुपया महीना मतलग की साथ हजार से आठ लंग चलाना आपको देना पड़ेगा कि कंपनी पर चेंज करती है तो उसको तीन लाख तीस जार रुपया का मंतली पे करना लोगा तो आप सबसे तेंगे कितनी महमी सर्विसेज है तो हर को इसको अवेल नहीं करेगा क्योंकि आप अपर साइन अप फ्री करते हैं तो फ्री आपको 56 में 180 दिन के लिए देता है इसलिए तो अब यहां इसलिए हमें पता होना चाहिए कि कौन सी चीज को एकसल पर हम एजली कर सकते हैं और कौन से हमें पावर प्याई की जरूत पड़ेगी इसलिए हमारी ट्रिटोरियल को देखने से एक बेनेफिट आपको यह भी मिल सकता है अब माली जी ट्राइफिरी करते तो अपनी एकवांट कर सकते हैं अपनी इमेल आईडी हमेशा कंपनी की ओनी चाहिए अब आप यहां पर पासऩर्ड दालने की बात कर रहा है तो पासपे में माली जी मैं अपना पासपर्ट डाल दिया यहां प्रेश हमारा इरिया है यहां प्रेश के तरह इसका भी इंटरफेस ब्लकुल सिंपल है जिसमें आपके हां पर filters हैं जिसमें आप विजलाइशन हैं फिल्ट्स है और डेटा का Connectivity है चीरिया है तो आपको अब बहुता दो कि इसका कोई अपना डेटा वेस नहीं होता है एक डेटा को पहले पिक अप करता है पॉलिशनल डेटा से तो आपको यहां पर गेट डेटा पर जाके डेटा लेना पड़ेगा और यह बिल्कूल Excel के Power Query की तरह ही होता है इसलिए अग्नी वीडियो से हमारी Power Query की ही होगी तो यह पावर की जैसा ही बिल्कूल होता है तो यहां पर हम आते हैं अपनी कोई डेटा जिसे मैं डेस्टॉप पर जाता हूँ एक सेंपल आप बताता हूं कि आखकर होगा क्या एक डेटा को हमने यह से ओपन कर लिया तो बिल्कूल जैसे डेटाबेस में हम पावर कुरी इस्तेमाल करते हैं डेटा की कनेक्टिवीटी के लिए किसी एक्स्टेंडर डेटा सोर्स या डिफरेंट्ट डेटा विशे से लेने के लिए बिल्कूल ऐसा ही होगा मुझे इसमें सी नुका डेटा चाहिए तो यहां पर देखिए सी टू का डेटा हमारे प अब मेरा डीटा लोड हो रहा है तो डीटा का यहां पर प्रतिबिम होता है मतलब कि इसका एक पार्ट होता है ओरिजिनल डेटा यहां पर नहीं होता है तो अपका होता है यहां पर इक्सल जहां पर डेटा पर क्लिक किए यहां पर डेटा रहीं होता है कि आपको बस यहां से अपनी विजलाइशन का चूच करना है कि मुझे क्या चाहिए मैंने इसको उठाया और मैंने यहां पर रख दिया और फिर इसमें अपने हम quantity को लेते quantity ले लिया इसमें माली जब दो फिर्ट देते हैं क्योंकि बहुत सारे चार्ट जो है वह उसकी हिसाब से वर्क करते हैं दो फिर्ट आप से वर्क नहीं हो गया तो इस तरह से इसका इस्तमार किया जाता है और इस तरह से विजलेशन बनाएंगे और जैसे जहां रखना है आप रखेंगे और हमारा और अटमेटिकली जो है रिपोर्ट बनता चला जाएगा जैसे कि मैंने एक और विजलेशन लिया यहां पर इसको उठाके हमने यहां पर पिक करेंगे इसके बीच में कुछ और चाहिए आपको तो यह बस आपको यहां से पिक करना है इसे मुझे प्रोडक्ट बाइट का टोटल चाहिए इसमें मिजलेशन क्या होना चाहिए कि यह अल्रेड यह है और मिजलेशन से मालेशन पर इसको लिया हुआ है क्यूतिति है फ्रें अब कि उसके इस तरह से और भी एंसे पूर्स को आप यहां पर इसके तरय स्कुर्च रख सकते हैं और यहां पर आपना टाइटल भागर निस Note कर सकते हैं इस तरह की चीजिया हम यहां पर इस टेक्स बॉक्स यहां से लीजिए और यहां पर जो लिखना है लिख दिजिए जिसे की और इसको छोटा कर देता हूं और इसकी सटेक्स साइज को मैं बढा देता हूं लिखने से पहले हैं अब साइज को बरा सकते हैं या लिखने के बार देता हूं बोल्ड कर देता हूं अंडर लाइन कर देता हूं और इसको अब हां अब हम आपने के सब्सक्राइब आपका डेटा है यह आपका देटा है यह आपका मुडूल होता है यह यह दो फिलिटर आएगा आपके विजलाजेशिव चूंस ऐगा fields है, जो data fields से हो रहा है अब इसके बारे हम आगे classes में अच्छी तरीकी से जानेंगे इसी तरह से हमारे वीडियो पर बने रहे तो लाइक किजिए, चैनल को सस्क्राइब किजिए और कोई भी doubt हो तो मुझे call किजिए